नमस्कार दोस्तों मैं डॉक्टर विने गुपता कैथल टीवी से आज सरकारी हस्पताल कैथल में पहुँचकर उपायुक परदीब धहिया ने निरिक्षन किया उसमें जो प्रेशर स्विंग एड्सॉर्प्षन टेकनोलोजी से लगाये जा रहे नए ऑक्सीजन प्लांट भी शामिल था बीसी परदीब धहिया ने बताया कि जो प्रेशर स्विंग एड्सॉर्प्षन टेकनोलोजी का प्लांट कैथल के सरकारी हस्पताल में बन रहा है वो ऐसी आधुनिक्तम तकनीक का उपयोग करता है जिससे हवा के जरीए ऑक्सीजन को कुछ रसाइनों के माध्यम से खीच लिया जाता है और नाइट्रोजन को अलग करके ऑक्सीजन को अलग छाट लिया जाता है जैसे ही ऑक्सीजन प्लांट सरकारी हस्पताल कैथल में काम करने लगेगा तो 1000 लीटर ऑक्सीजन प्रती मिनट की दर से ये प्लांट ऑक्सीजन बनाया करेगा और DC ने कहा कि जो इसको बनाने का काम है वो ठीक गती से चल रहा है और जल्दी ही कैथल वासियों को इसकी सोगात मिलेगी DC परदीब दहिया ने Oxygen Plant के साथ साथ कैथल के सरकारी हस्पताल में चल रहे उमंग सेंटर जी हाँ जो करोना से ठीक हो रहे जा हो चुके जो पेशेंट्स हैं उनके लिए जो एक आयूरवेदिक और होमियोपैथिक और मेंटल हेल्थ की उनको बिमारी ना हो इसके चलते जो उमंग सेंटर बनाया गया था उसका भी दोरा किया और उनोंने बताया कि इसमें लगबग 200 से जादा मरीजों ने अब तक अपना इलाज करवाया है और करोना के बाद उमंग सेंटर में अपनी हाजरी लगाई है ने को कि दृष्ञ को घडिए कि अन्यृटा इसन आहा वे आघसान अपने आप हैâte Says da कर्वार हे संहां दोर फजीजन ने तहसे आटा इसमपpled हो तो इसमें आए मिन गाए अजका अपन Loc xem कुछ। कह जभर रचल्ट अमिर्भाई लेट शोराों कि सु हॉत भी है। यह शोपीं हम्ही अपने C 가ूणी शीन होगे। क्यों अमारे यह यह जरी बटो दा। अधोन अधोनित अधो कि पर आकणी शोरा। अधो nasalphones फिलेगशन आगवार आज़ना थेरों। वाली जो हमारा मेलिफोर है तो पयों प्रटैनल आगा वे तुसरह शाटक तरह करी आरे हैं वाली जो मैलिफोर घ्लाकुटिया है इस है कि अपर पैसर बेत्व के लिगना प्रेले काम इस प्रैक्टिविटी ईए कि वीट्सक्राइव अनगा तरह अधर सुषब कर जो पैस लिए। अब वो ऑक्सिजन के सब तीन बैक अप होगे हमारे आप यह बताइए आज इंगिनिया साफ आजी मेरे को दो मेने करी होने वाद है यह रूम आपको चाहिए तो यह पहले करने वादी कैस के जिए थोड़ी करना दामने इसके लिए पहर लगा हुआ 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 ह देखिए जो एंटिस्पेटिड है थर्ड वेव के लिए जैसे नवह से एक्स्पेरियंस में आया कि औक्सीजन की कमी रही थी थोड़ी तो ओक्सीजन की आपूर्ति की गई थी दूसरे जिलों से जैसे बुस्टिंग स्टेशन इए जहां पे थी जैसे हमें पहले जीन से सब्लाई हो रही थी उसके बार अंबाला से हुई आपने देखा होगा आपका experience रहा हुआ सभी अधिकारियों ने दिन रात मेनद करके उन्हीं कमी बिल्कुल नहीं आने दिखा है थलजीले में तो वो आपूरती हमारी सुचारू रहे उसके लिए ये PSA plant in-house अब install किया गया है ये हमारा जो plant है ये manifold system के थूँ काम करेगा PSA technology based है इसके तहत ये environment से अपना air सक करेगा और उसको compress करके nitrogen का अलग करते हो oxygen उससे produce करेगा और ये boosting station के बिना है ये directly ही ICU में supply करेगा इसके लिए क्योंकि ये electrical system है इसके लिए बिजली सुचारू रहे इसके लिए एक dg gen set भी है इसके साथ ताकि कोई ऐसी प्रिशानी ना हो सर कितनी समता रही गया समय thousand lpm कि इसकी कब तक सर कितने मिनट है liters per minute lpm का ओने liters per minute सर इससे जो oxygen निकले कि सर वो civil hospital में होगे या फिर अन्य hospital में बन जाई आई यह देखिए क्योंकि सबसे बड़ा जो हमारा hospital है पूरे जिले में आपको पता ही है में जो जरूरत रहती है civil hospital में रहती है इसके इलाव़ जहां ऑस्पिटल्स होंगे वहां पर हम cylinders के माध्यम से देना चाहेंगे supplies को और cylinders की कोई कमी नहीं है अभी भी headquarters से हमें 60 cylinders मिले थे डी टाइप के भी बी टाइप के भी और अब यह जो हमारा hospital है जो 100 बैड का है इसके साथ साथ आप देखिए जैसे और hospitals हैं हमारे हैं वहां पर भी सरकार कोशिश कर रही है ताकि वहां पर भी ऐसे प्लैनिंग के तैत होता है इसा नहीं होना चाहिए अभी हम इंस्टॉल कर दें फिर वह यूटिलाइज ना हो तो कि इस प्रूरी है देखिए हमने month end का target लिया हुआ सारी चीजों के साथ ठीक है आपको भी पता अभी supply में ऐसा कोई issue नहीं oxygen कर लेकिन हम इसमें ना कोई जल्दबाजी नहीं करना चाहतेगी जल्दबाजी में कोई गल्ती ऐसी हो जाए कि बाद में दिक्कत हो तो इसकी टेस्टिंग के बाद हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं मन्ध हैं में हमारे सफचार हो र सरकार का नियम भी आ चुका प्राइवेट होस्पिटल्स को भी जिनके पचास बेड्ड से उपर की कफिस्टिया उनको ऐसे प्लैंट्स बनाने पड़े हैं मैंनी फॉल्ड सिस्टम मोता पाइप लगी हुई है सरकार का अधिक्ट विभाग है पी डवी डी बिल्डिंग एंड रोर्स वो लोग इसका दिखेंगे अभी एक्सिट्व इंजर्स ने मैनित कि इसके लिए कोई कमी नहीं आए या आपके डिसकॉशन भी किया सभी ऑफिसर्स ने बिलकुल बता है प्राइवेट हॉस्पिटल्स का अभी जो रिवीव है क्यों जो पचास बैट से जारे का पैस्टिकन को छह मीने का समय दिया गया था तो उसका हम रिवीव करेंगे कहां तक पहुचा है लेकिन जितना मेरा डिसकेशन हो आया यह में से मीटिंग हुई है हमारी भी बीमस अपने जिले में नहीं आया था लेकिन फिर भी अमेलर्ट है इस बात को लेकिए बिल्कुल देखिए जो पॉर्टेवल हॉस्पिटल है वह सी एसर एक्टिविटीज के तहत सी एम जी जी ने और बाकि अधिकारियों ने कॉडिनेट किया है उसके तहत अमेरिका इंड़ों करेंशन ने हमारे लिए यह जो फंडिंग किया इसकी इसमें मौर देन टू सी आर का हमारा जो एक्पेंसिस आ रहा है वो सरकार का खर्च नहीं सी एसर फंडिंग मिलिया हमें इस बात से थोड़ी खुशी होती कि इतने इंटीर एरिया में भी सी एसर सरकार के प्रयास से यह इसा वाटर लॉगिंग का या फिर बिजली का हर सुविदा यहां पर है जस्ट उनको कोडिनेशन करना है और अधिकारी सब ही अलर्ट है देखिए एक्जिकुटिव इंजिनेर्स हैं यहां पर कोई प्रेशान ही नहीं आई यह सब एक्स्पिरियंस्ट ऑफिसर से हैं सेंट स्ट करने काम उनका है लेकिν स्टेट्र इसमें मिल की काम कर रहे हैं कोडिनेशन की जूट होती हैं यह बिल्कुल इनको अमने जैसे आपकी तरफ से फीड़बैक आता है हमने देना हो फीड़बैक तो आप सब को दीजिए समान रूप से दीजिए क्योंकि इनफरमेशन डिस्टोर्ट होती है फिर लेट मिलती है आप लोगों को भी असवीदा हो तो अब बात यह आती कि इसको लेकर जैसे माने निया स्वास्तेमंत्री जी उन्होंने वीडियो कॉंफरेंस की थी उस मीटिंग में मैंने बिल्कुल मुद्दा उठाया था और उसका अफर यह हुआ है कि भी सेंट्रलाइज रिक्रूटमेंट हो रहा है सेंट्रलाइज रि वो हमने उसके अद्वर्टाइजमेंट के लिए ऊथराइज कर दिया है सेंट्रलाइज साहब को हम उसका रिक्रूटमेंट करने को जिलास तर से ही हुआ है